Pathak's Adda पे एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। और आज के इस क्लास में हम कंटिन्यू करेंगे पिछले ही टेस्ट सीरीज़ को, जिसके पहले पार्ट में हमने साइंस के पोर्शन को डिस्कस किया था और उसका जो क्वेश्चन सीरीज़ था क्वेश्चन वन से क्वेश्चन बीस तक का। फिर दूसरे पार्ट में हमने क्वेश्चन ट्वेंटी वन से एट्टी फोर तक को डिस्कस किया था और जिसके टॉपिक थे आपको करंट अफेयर के और कुछ साइंस के क्वेश्चन। और आज के इस तीसरे पार्ट में हम क्वेश्चन एटी फिफ्थ से लेकर 150 को डिस्कस करने वाले हैं और जिसका टॉपिक है बिहार स्पेशल से लिया गया क्वेश्चन है उसमें, फिर बिहार करेंट अफेयर से कुछ क्वेश्चंस लिया गया है और फिर करेंट अफेयर का क्वेश्चन लिया गया है। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं आज की क्लास। आज का पहला क्वेश्चन है, which soils are most commonly found in the state of Bihar. Means Bihar के मोस्ट कॉमन सॉइल कौन कौन से हैं। पहला ऑप्शन है हमारा गैंगेटिक एलुवियम, फिर पिडमोंट स्वैम्प। नेक्स्ट ऑप्शन है clay soil, loamy soil, sandy soil, alluvial soil, silty and clay soil, none of the above और मोर देन वन। तो देखिए बिहार के अंदर गैंगेटिक एलुवियम सॉइल जो है ये आपको इंडियो इंडो गैंगेटिक प्लेन के पास मिलता है। फिर आपको ये जो पेडीमोंट सॉइल है ये आपको बिहार के नॉर्थ वेस्ट साइड में मिलता है। तो नॉर्थ वेस्ट आपको ये वेस्ट चंपारण ले लो, जिसका हेड क्वार्टर बेतिया के अंदर है। और बिहार के अंदर एक और टाइप का सॉइल होता है जिसको तेराई सॉइल कहते हैं और ये गंगा के नॉर्थ वाले पार्ट में मिलता है, बिहार के नॉर्थ साइड में मिलता है, जो कि नेपाल के बॉर्डर के आसपास का है। तो इसका जो पहला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। और ये जो क्ले सॉइल, लोमी सॉइल है ये भी बिहार में पाए जाते हैं और सैंडी सॉइल भी बिहार में कुछ जगहों पे पाए जाते हैं। बट ये जो मोस्ट कॉमन है गैंगेटिक एलुवियम और पेडमोंट स्वैम्प और तेराई सॉइल, ये मोस्ट कॉमन है। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, based on structure what types of rocks are found in Bihar. First option है हमारा द धारवार रॉक्स, फिर नेक्स्ट आता द विंध्यन रॉक्स, फिर the tertiary rocks means the tertiary rocks, the quaternary rocks. तो पहला जो है धारवार रॉक्स, ये यंगेस्ट रॉक्स माना जाता है, यंगेस्ट धारवार वाला यंगेस्ट रॉक्स माना जाता है। और ये किस पीरियड का रॉक्स है, तो ये प्री कैम्ब्रियन पीरियड का रॉक है। फिर ये किस पार्ट में प्रेजेंट है बिहार के अंदर, तो ये आपको साउदर्न पार्ट में प्रेजेंट है, बिहार के साउदर्न पार्ट में। एग्जाम्पल हो गया आपको मुंगेर ले लो, फिर आप गया ले लो, जमुई डिस्ट्रिक्ट ले लो, फिर नवादा हो गया, यहाँ पे ये सॉइल प्रेजेंट होते हैं, धारवाड़ रॉक्स प्रेजेंट होते हैं। फिर आपको विंध्य रॉक्स की बात आई तो विंध्य हिमाचल, सॉरी ये यूपी के साइड में विंध्याचल पर्वत भी है, तो उधर से आप गेस कर सकते हैं। तो ये आपको कहाँ पे मिलेगा, रोहतास के साइड में, कैमूर डिस्ट्रिक्ट में। फिर सोन रिवर वैली जो है वहाँ पे ये प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो ये किस पीरियड का रॉक्स है, तो ये प्री कैम्ब्रियन पीरियड का रॉक्स है। फिर टर्सरी रॉक्स आता है, ये आपको तराई रीजन में पाया जाता है। नेक्स्ट आता है क्वाटरनरी रॉक्स, ये, अ, प्लिस्टोसीन पीरियड का रॉक्स है और ये गैंगेटिक प्लेन के रीजन में पाया जाता है। नेक्स्ट आपको आता है शिवालिक रॉक, वो आपको वेस्ट चंपारण जिसका हेडक्वार्टर बेतिया है वहाँ पे पाया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा मोर देन वन वाला सही होगा। स-, सारे के सारे टाइप के रॉक बिहार के अंदर प्रेजेंट हैं। अगले क्वेश्चन को हम देखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, which district lie in the Magadh division of Bihar. Option है फर्स्ट दरभंगा, मधुबनी, समस्तीपुर। और ये किस डिवीज़न में है, तो ये आपको दरभंगा डिवीज़न के अंदर होता है। वहीं पे गोपालगंज, सारण और सिवान, ये सारण डिवीज़न के अंदर है जिसका हेडक्वार्टर आपको छपरा के अंदर है। फिर आपको आता है अरवल, औरंगाबाद, कटिहार। तो इसका जो ये ऑप्शन है कटिहार, ये पूर्णिया डिवीज़न का एक पार्ट है। वहीं पे गया, नवादा, जहानाबाद, ये मगध डिवीज़न का पार्ट है। और इसमें और दो डिस्ट्रिक्ट ऐड हैं, एक कौन से कौन से, अरवल और एक औरंगाबाद। तो ये, अ, मगध डिवीज़न के अंदर ये पांच टोटल डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन करेक्ट है। अगले क्वेश्चन को हम देखेंगे। अगला हमारा प्रश्न है एटी एथ नंबर क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया है which of the following state is not adjacent to Bihar. अब देखिए बिहार का बॉर्डर किस टाइप का है, इस टाइप का कुछ बिहार का स्ट्रक्चर है। तो वेस्ट, चलिए बिहार के नॉर्थ में क्या है आपको, दरभंगा सॉरी नेपाल है, और इधर साउथ में आपको झारखंड आता है। ईस्ट के अंदर, ईस्ट में आपको वेस्ट बंगाल आता है और वेस्ट में आपको उत्तर प्रदेश है, ठीक है। तो बिहार के साथ उत्तर प्रदेश बॉर्डर बनाएगा, झारखंड बॉर्डर बनाएगा, बट उड़ीसा और छत्तीसगढ़ का कोई बॉर्डर नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ई ऑप्शन करेक्ट है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला हमारा प्रश्न है एट्टी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया है which wildlife sanctuary of Bihar is inside a tiger reserve. First option है भीम भीमबंद वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये कहाँ पे प्रेजेंट है, ये जमुई डिस्ट्रिक्ट के अंदर में है। फिर आता है वाल्मीकि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये आपको वेस्ट चंपारण वाल्मीकि नगर के पास में अवस्थित है और ये नेशनल पार्क भी है और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है, तो ये ऑप्शन नहीं सही होगा। कैमूर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि रोहतास के अंदर है और इसी इस ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके अंदर टाइगर्स रिजर्व भी प्रेजेंट है। Next Gautam Buddha wildlife sanctuary, ये गया के अंदर में है। तो टाइगर से, टाइगर यहाँ पे इसके टाइगर रिजर्व की बात आ रही है तो वर्ल्ड टाइगर डे कब मनाया जाता है, तो ये world tiger sorry international tiger day कब मनाया जाता है, तो 29 जुलाई को इंटरनेशनल टाइगर डे मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखेंगे।
अगला हमारा प्रश्न है, which of the following is the natural wetland in Bihar under the Ramsar convention. पहला हमारा ऑप्शन है गोगाबिल लेक, जो कि प्रेजेंट है आपको कटिहार के अंदर, कटिहार के अंदर। फिर आता है बरैला लेक, बरैला लेक आपको वैशाली के अंदर प्रेजेंट है, वैशाली के अंदर। फिर आपको आता है कुशेश्वर स्थान लेक, ये दरभंगा डिस्ट्रिक्ट के अंदर प्रेजेंट है। राइट आंसर होगा कांवर वेटलैंड, ठीक है, कांवर वेटलैंड। और एक इंडिया के, बिहार के अंदर एक और वेट लेक है जिसका नाम है उदयपुर लेक, उदयपुर लेक ये कहाँ पे प्रेजेंट है? तो ये बेतिया के अंदर प्रेजेंट है, जो कि वेस्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट का हेडक्वार्टर है। तो इसका ऑप्शन डी करेक्ट है। अगले क्वेश्चन को हम देखेंगे। अगला हमारा क्वेश्चन आता है, साल्ट पीटर, जिसको सोडा भी बोलते हैं, is found in which district of Bihar. Option है हमारे पास पूर्णिया, पटना, मुंगेर, फिर नवादा। तो पूर्णिया के अंदर सोडा नहीं प्रेजेंट है, पटना के अंदर सोडा अवेलेबल है, मुंगेर के अंदर भी अवेलेबल है, नवादा के अंदर नहीं अवेलेबल है। और कहाँ कहाँ पे ये सोडा पाया जाता है? तो ये सारण के अंदर पाया जाता है। फिर आपको गया के अंदर सोडा मिलता है, फिर सिवान हो गए, गोपालगंज हो गए, फिर दरभंगा ले लो, समस्तीपुर, बेगूसराय, मुजफ्फरपुर और मोतिहारी के अंदर ये सोरा पाया जाता है। तो इसका ऑप्शन दो इसमें सही है, तो इसका राइट आंसर होगा मोर देन वन। अगले क्वेश्चन को हम देखेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, which city are situated on the bank of Budhi Gandak. Chhapra, ये सरयू नदी के किनारे, जिसको क्या कहते हैं, दूसरे दूसरे नाम से क्या जाना जाता है, घाघरा नदी, जो कि छपरा के पास में है। फिर आपको नेक्स्ट है हाजीपुर, ये गंडक के बैंक पे है, जिसका दूसरा नाम नारायणी नदी भी है। नेक्स्ट आता है दिघवारा और बरौनी, ये गंगा नदी के किनारे अवस्थित है। वहीं पे समस्तीपुर और मुजफ्फरपुर ये बूढ़ी गंडक नदी के किनारे अवस्थित है। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। पटना और गया, गया फल्गु नदी के किनारे अवस्थित है, जिसका पुराना नाम निरंजना नदी भी है, और पटना गंगा नदी के ऊपर अवस्थित है। नेक्स्ट आता है, out of the important hot springs of Bihar which one lies in Rajgriha. तो फर्स्ट ऑप्शन है लक्ष्मण कुंड। लक्ष्मण कुंड कहाँ पे प्रेजेंट है? तो ये मुंगेर के अंदर है और सबसे बिहार का हॉटेस्ट ये क्या है, हॉट स्प्रिंग है बिहार का। नेक्स्ट आता है अग्निकुंड, जो कि गया के अंदर है। फिर आता है ये नानक कुंड, नानक कुंड राजगीर का, राजगीर में है। और <clears throat> नेक्स्ट आता है पंचतर, ये मुंगेर में है। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन को हम देखेंगे। अगला हमारा प्रश्न है, Banskund dam is located in which city district of Bihar. Option है हमारे पास बांका, ये नहीं होगा, फिर मुंगेर आता है, ये भी नहीं होगा, जमुई भी नहीं होगा, लखीसराय इसका राइट आंसर है। बांसकुंड डैम ये 1984 में एस्टेब्लिश्ड किया गया था, किस नदी के ऊपर? तो बांसकुंड नदी के ऊपर। अगला हमारा प्रश्न आता है, उसको हम देखेंगे, eastern Gandak hydro electric project is in which district. Option है हमारे पास ईस्ट चंपारण, नहीं ये इसका हेडक्वार्टर मोतिहारी है, ये नहीं होगा, वेस्ट चंपारण इसका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे।
अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर 96। 96 को हम देखते हैं। ओके, 96 क्वेश्चन कहता है what is the rank of Bihar in India in the production of jute. Jute के प्रोडक्शन में इंडिया लेवल पे सबसे फर्स्ट पोजीशन पे आपको वेस्ट बंगाल आता है, उसके बाद आपको बिहार का नंबर आता है। तो बिहार का जूट प्रोडक्शन में सेकंड नंबर है। और बिहार में जूट कहाँ पर, कहाँ पे हाईएस्ट अमाउंट में पाया जाता है, तो ये पूर्णिया के अंदर, पूर्णिया के अंदर सबसे ज़्यादा जूट अवेलेबल है। फिर कटिहार में है, फिर आपको उधर अररिया के आसपास में, सुपौल में, मधुपुरा, मधेपुरा में यहाँ पे जूट की खेती होती है। अगले क्वेश्चन को हम देखेंगे। अगला प्रश्न हमारा है 97 नंबर क्वेश्चन कहता है which district is hottest as well as the coldest in Bihar. तो इसका जो राइट आंसर होगा गया डिस्ट्रिक्ट। सबसे ज़्यादा वहाँ पे गर्मी भी होती है और सबसे ज़्यादा ठंड के दिनों में ठंड भी पड़ती है गया के अंदर। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला प्रश्न हमारा है which of the following pair is correct. Options है दोमट सॉइल, इसको क्या चौरस कहते हैं, सही है। और ये दोमट सॉइल कहाँ पे पाया जाता है, तो ये सारण के अंदर पाया जाता है, गोपालगंज के अंदर पाया जाता है, फिर सिवान के अंदर पाया जाता है और कुछ, अ, समस्तीपुर के आसपास में, मुजफ्फरपुर ले लो, दरभंगा ले लो, यहाँ पे चौरस दोमट सॉइल होता है जिसको चौरस बोलते हैं। फिर मेची महानंदा का ट्रिब्यूटरी रिवर है, ये भी सही है। नेक्स्ट आता है चंदन, जिसका पंचानन, अ, पंचानन के नाम से जाना जाता है, तो ये भी सही है। इसका 5 स्ट्रीम से वो बना है, इसलिए इसका नाम पंचानन है। नेक्स्ट आता है कांवर लेक, बेगूसराय के अंदर है और ये एशिया का सबसे बड़ा गोमुख, अ, झील है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा more than one option correct है, तो ई ऑप्शन सही जवाब होगा। अगले क्वेश्चन को हम देखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा 99 नंबर क्वेश्चन, इसमें कह रहा है which one of the following is called Niagara of Bihar. तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा है तमसीन वाटरफॉल, जो कि चतरा के अंदर है। चतरा जो झारखंड का एक डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे सबसे ज़्यादा बारिश होती है झारखंड के अंदर। फिर आपको आता है रकीम कुंड वाटरफॉल, ये आपको, अ, गंगा घाट नदी पे बह के पास में है। गंगा घाट नदी का पानी इसके अंदर गिरता है और ये कहाँ पे अवस्थित है, तो ये रोहतास में है, रकीम कुंड वाटरफॉल। फिर आपको आता है काकोलत वाटरफॉल, ये राइट आंसर है, ये लगभग 47 किलोमीटर का है, सॉरी सॉरी किलोमीटर नहीं, 47 मीटर का है हाइट इसका, और ये नवादा डिस्ट्रिक्ट के अंदर प्रेजेंट है, नवादा डिस्ट्रिक्ट के अंदर प्रेजेंट है। अगला हमारा कुछ, अ, पॉइंट है, अ, जियारकुंड वाटरफॉल, और जियारकुंड भोजपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर है, भोजपुर जिसका हेडक्वार्टर आरा बिहार आरा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, सॉरी स्लाइड भग गया, अगला कौन सा क्वेश्चन, हाँ अगला क्वेश्चन आया 100 नंबर क्वेश्चन, जिसमें पूछ रहा हमसे Which of the following pairs is not correct. Option है तीसी, तीसी को ऑयल सीड नहीं बोलते, इसको लिन सीड बोलते हैं, तो ये गलत हो गया और इसमें हमसे पूछ रहा सही नहीं है। फिर आता है रागी खरीफ, ये तो सही है, तो ये कहाँ कहाँ पे हो सकता है बिहार के अंदर, तो ये मुजफ्फरपुर में होता है, फिर आपको समस्तीपुर में होता है, फिर आपको सीतामढ़ी के अंदर होता है, वैशाली के अंदर होता है, फिर सहरसा के अंदर होता है, फिर आपको खेसारी, खेसारी कैश क्रॉप नहीं है, तो ये दो गलत हो गया, मोर देन वन इसका राइट हो जाएगा। और मेस्ता कैश क्रॉप है और खेसारी पल्स है, बिहार के अंदर बहुत मात्रा में पाया जाता है, तो इसका मोर देन वन ऑप्शन सही होगा। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला हमारा प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 101, जिसमें क्वेश्चन पूछ रहा है as per the educational demographics of Bihar which district has the highest and lowest literacy rate. Option है हमारे पास Rohtas and Purnia, Araria and Munger, Patna and Katihar, Jamui and Begusarai. इसका जो राइट आंसर होगा रोहतास और पूर्णिया। रोहतास का लिटरेसी रेट बिहार के अंदर सबसे ज़्यादा है, सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट वाला डिस्ट्रिक्ट है और इसका लिटरेसी परसेंट कितना है, 73.3%। वहीं पे पूर्णिया का सबसे कम है, इसका लगभग इक्यावन दशमलव जीरो आठ प्रतिशत लिटरेसी रेट है पूर्णिया का। तो चलिए अगले हम प्रश्न को देखेंगे। अगला प्रश्न हमारा है which of the following pair is not correct. Shahi लीची मुजफ्फरपुर के अंदर है, वर्ल्ड फेमस है, सबसे ज़्यादा लीची का प्रोडक्शन यहीं पे होता है और इसको जीआई टैग मिला था, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग, कब मिला था, 2018 के अंदर। फिर आता है आपको मैंगो दरभंगा, यस दरभंगा में सबसे ज़्यादा मैंगो का कल्टी वो होता है। और नेक्स्ट आता है आपको गुआवा के लिए नालंदा फेमस है, ये भी ट्रू है। बनाना सबसे ज़्यादा आपको बिहार के अंदर हाजीपुर में होता है, तो ये ऑप्शन गलत है, ऑप्शन डी ट्रू होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है हमारा which of this have both eastern and western canal. Option है हमारे पास Son canal, Kosi canal, Gandak canal, Sakri canal. तो इसका जो राइट आंसर होगा सोन केनाल के पास ईस्टर्न केनाल भी प्रेजेंट है और वेस्टर्न केनाल भी प्रेजेंट है। तो ईस्टर्न केनाल के अंदर ये, अ, किधर से इसका पानी आता है, तो वरुण नदी के तरफ से, और ये लगभग 130 किलोमीटर लॉन्ग है। और इस, इससे किसको फ़ायदा मिलता है, किस डिस्ट्रिक्ट को, तो उसमें आपको हो गया पटना, औरंगाबाद, जहानाबाद, भोजपुर, अरवल, गया, यहाँ के लोग, अ, इससे पानी प्राप्त करते हैं। नेक्स्ट आता है इसका वेस्टर्न पार्ट जो है वेस्टर्न केनाल, इसके तीन ब्रांच हैं आपको, इसके हाँ इसके तीन ब्रांच हैं, आरा, बक्सर, चौसा, ठीक है। तो ये आरा, बक्सर, चौसा, तो यहाँ के लोग कहाँ कहाँ के लोग इससे पानी लेते हैं, तो इसमें आपको, अ, आ, इधर भोजपुर के लोग हो गए, फिर कैमूर, रोहतास के लोग प्रॉफिट लेते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, सोन केनाल के पास ईस्टर्न और वेस्टर्न केनाल दोनों प्रेजेंट है। नेक्स्ट आता है कोसी का भी है ईस्टर्न और वेस्टर्न, कोसी का भी ईस्टर्न और वेस्टर्न है, तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा मोर देन वन सही। कोसी का ईस्टर्न पार्ट 127 किलोमीटर का है, वहीं पे कोसी का वेस्टर्न पार्ट लगभग 91 किलोमीटर का है, जिससे दरभंगा, मधुबनी, सम-, अ, सहरसा और सुपौल के लोग प्रॉफिट लेते हैं। वहीं पे ईस्टर्न जो कोसी का पार्ट है उसे मधेपुरा, फिर अररिया, पूर्णिया, सुपौल के लोग बेनिफिटेड हैं, वहाँ से इरिगेशन करते हैं। तो ये करेक्ट हो गया, इसका मोर देन वन ऑप्शन सही हो जाएगा। अगले प्रश्न को हम देखेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, which of the following pairs are not correct. First option है हमारा कुशेश्वर स्थान बर्ड सेंचुरी, ये कहाँ पे है? कुशेश्वर स्थान बर्ड सेंचुरी आपको दरभंगा के अंदर प्रेजेंट है, दरभंगा जिला के अंदर, ये सही जवाब है। नेक्स्ट आपको आएगा Nag dam, Nagi dam bird sanctuary Jamui के अंदर है, ये भी सही है। कांवर झील बेगूसराय का पार्ट है, सही है। गोगाबिल कटिहार का पार्ट है, ये भी सही है। तो इसका जो राइट आंसर होगा all of the above, more than one option सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है which who has won the Nobel prize for physiology और मेडिसिन। फर्स्ट ऑप्शन हमारा कहता है सी क्यूरो मानवे एंड नेक्स्ट आता है क्लाउस हेसलमैन और जियोर्गियो पारिसी। तो इसको नोबेल प्राइज़ मिला था आपको इन तीनों को किस चीज़ के लिए? 2021 में फिजिक्स के लिए इनको नोबेल प्राइज़ मिला था, जिसमें आधा आधा जियोर्जियो पारिसी को अकेले मिला था और इन दोनों भाई साहब को fifty fifty percent, twenty five, twenty five percent मिला था, ठीक है। तो फिजिक्स के लिए इनको मिल गया। और ये किस चीज़ का डिस्कवरी किए थे? तो कम्प्लेक्स फिजिकल स्टेट का कुछ वो अंडरस्टैंडिंग क्लियर करे थे, उनके लिए उनको ये अवार्ड मिला था। फिर आपको आता है मेडिसिन के लिए जो इस बार 2021 में अवार्ड मिला था डेविड जूलियस, डेविड जूलियस और इनके साथ एक और भाई साहब थे जिनका नाम था आर्डेन, आर्डेन पाटापुतियन, आर्डेन पातापुतियन, और इनको नोबेल प्राइज़ मिला है इस ईयर मेडिसिन के लिए। और इनका डिस्कवरी क्या था? तो ये टच रिसेप्टर सेल के ऊपर कुछ काम किए थे, इसलिए इनको अवार्ड मिला। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला क्वेश्चन आज का है who amongst the following has delivered the heaviest semi cryogenic propellant tank to Indian Space Research Organisation. Option है हमारे पास क्यूमिन्स इंडिया लिमिटेड, नेक्स्ट आता है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, नेक्स्ट आता है Thermax limited, next Grindwell Norton limited. इसका जो राइट आंसर होगा हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, इसका सही जवाब है। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला प्रश्न है the Kunming Declaration was adopted in October 2021 in China. Which of the following statements is are not correct? Means कौन गलत है, सही नहीं है। पहला ऑप्शन है हमारा the theme of the declaration was ecological civilization, building the shared future for all life on earth. ये थीम उसका सही था, कनमिंग जो ये हुआ था डिक्लेरेशन, और इसको लगभग 100 कंट्री ने इसको, 100 प्लस कंट्री ने इसको अडॉप्ट किया था। और नेक्स्ट क्वेश्चन पॉइंट है हमारा the nations have committed themselves to supporting the development, adaptation and implementation. ये भी पॉइंट सही है, ये भी पॉइंट सही है। फिर आता है थर्ड पॉइंट है the signi the signatory nation will ensure that the post pandemic recovery policies, programs and plans contribute to the conservation and sustainable use of biodiversity. ये भी पॉइंट सही है। फिर नेक्स्ट पॉइंट हमारा कह रहा है the declaration made a reference to the thirty by thirty target. ये भी पॉइंट सही है। तो इसका जो ट्रू आंसर हो जाएगा मोर देन वन क्योंकि इसमें सारे सही हैं, गलत कोई नहीं है। इसका जो सही जवाब होगा option number E, option E इसके सही जवाब हो गए। अगले क्वेश्चन को हम देखेंगे। अगला हमारा प्रश्न कह रहा है India becomes the first member of BRICS who joins which of the following intergovernmental groups to protect nature. इसका ऑप्शन है हमारे पास, सॉरी क्वेश्चन स्लाइड इधर भाग गया, किस पॉइंट पे थे हम, हम्म, चलिए आ गया क्वेश्चन नंबर 108। India becomes the first member of BRICS who joins which of the following intergovernmental groups to protect nature? Options हमारे पास high ambition coalition of nature and people, तो इसका जो राइट आंसर होगा ए ऑप्शन सही जवाब है और रेस्ट ये गलत है, तो ऑप्शन ए करेक्ट है इसका। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन को हम देखेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है which of the following national parks are combined with Tamor Pingla wildlife sanctuary to make a new tiger reserve in Chhattisgarh. Option है हमारे पास Kanger valley national park, next आता है इंद्रावती नेशनल पार्क, ये छत्तीसगढ़ के अंदर है और ये एक टाइगर रिजर्व भी है, तो ये तो नहीं हो जाएगा। फिर आता है गुरु घासीदास नेशनल पार्क, इसी को टाइगर रिजर्व बनाया गया है, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। इसको इस टाइगर रिजर्व मिला के छत्तीसगढ़ स्टेट में अब टोटल चार टाइगर रिजर्व हो गए हैं। वो चार कौन-कौन से हैं इसको हम देखते हैं। पहला तो आपको हो गया उदांती सीता नदी टाइगर रिजर्व, फिर आपको आ गया एक अचना कमरता, अचना कमर, अचना कमर, अचना कमर टाइगर रिजर्व, ये भी उत्तर, उत्तर सॉरी छत्तीसगढ़ के अंदर है। नेक्स्ट आता है इंद्रावती टाइगर रिजर्व, ये भी छत्तीसगढ़ के अंदर है। और ये चौथा वाला आ, कौन सा टाइगर रिजर्व बनेगा, तामोर पिंगला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को टाइगर रिजर्व बनाया जाएगा। तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो गया। अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। अगला हमारा प्रश्न है where was Hara Bhara India's first aerial seeding campaign using the seed copter drone launched. और इस सीड कॉप्टर का क्या नाम रखा गया, तो मारुत, मारुत ड्रोन। और ये किस स्टेट के द्वारा लॉन्च किया गया है, तो ये आपको तेलंगाना स्टेट के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सही जवाब है। और इससे पहले 2015 के अंदर ये इंडियन आर्मी से हेलीकॉप्टर लिए थे और किस स्टेट ने इसको शुरू किया था, तो वो शुरू किया गया था आपको आंध्र प्रदेश स्टेट के द्वारा। और इसका गोल क्या है, तो इसका गोल है लगभग 2030 ईस्वी तक ये एक बिलियन ट्री को क्या करेंगे, प्लांटिंग करेंगे 2030 ईस्वी तक। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला हमारा प्रश्न आता है आज का, which player from Bihar has been honoured with Major Dhyanchand Khel Ratna award 2021। इससे पहले इसका नाम राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड था और इस बार इसको मिला है, ये पैरालंपिक्स में बैडमिंटन में ये गोल्ड मेडल जीते थे, इसलिए इनको मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार मिला है प्रमोद भगत को। और ये कहाँ से बिलोंग करते हैं, तो ये आपको हाजीपुर से बिलोंग करते हैं। और ये क्या खेलते हैं, तो इनको गोल्ड मेडल किस ओलंपिक में मिला था, टोक्यो पैरालंपिक्स गेम में और ये बैडमिंटन खेलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है शरद कुमार जी। शरद कुमार जी को इस बार अर्जुन अवार्ड मिला था, मुजफ्फरपुर से बिलोंग करते हैं और ये पैरालंपिक्स हाई जंप में इनको टोक्यो ओलंपिक्स के अंदर मेडल मिला था, तो इनको इस बार अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलेंगे। According to the annual ranking of Bihar chief minister Saat Nishchay Yojana 2021, which district has ranked first? Option है हमारे पास गया, भागलपुर, सुपौल, मुंगेर। इसका जो फर्स्ट और पहला डिस्ट्रिक्ट था रैंक वन लाया था सुपौल डिस्ट्रिक्ट, वहीं पे सबसे नीचे रैंक पे रहा आपको मुंगेर। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला हमारा प्रश्न है, recently an online agreement has been signed between triple I T Bhagalpur and Curtin University, in which country is Curtin University located? इसका जो राइट आंसर होगा मलेशिया। कर्टिन यूनिवर्सिटी मलेशिया का एक यूनिवर्सिटी है। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा है, in which district of Bihar was the India skills 2021 organised? इसका जो राइट आंसर होगा पटना के अंदर ये इंडिया स्किल्स 2021 ऑर्गेनाइज किया गया था। पटना में भी ये कहाँ पे हुआ था? तो ज्ञान भवन जो कि गांधी मैदान के पास अवस्थित है। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, in October 2021 in how many districts of the state in Bihar In how many districts of the state the Bihar government announced the formation of agriculture machinery bank? लगभग लगभग आपको कितना 328 कृषि यंत्रिक बैंक खोला जाएगा बिहार के अंदर और ये लगभग 13 डिस्ट्रिक्ट के अंदर खोला जाएगा। तो इसका राइट आंसर 13 होगा, ऑप्शन बी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे, सॉरी अगला हमारा क्वेश्चन है, the Anurakshan mobile app released by the government of Bihar is related to. Option है हमारे पास women safety, flood controlling and rural road monitoring. C option इसका करेक्ट जवाब है। ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा आएगा क्वेश्चन नंबर 117, जिसमें पूछा गया है recently in which district of Bihar has the state government announce the construction of a monkey park. तो ये बिहार के कौन से मिनिस्टर ने इनको लॉन्च किया है? तो ये minister of environment forest and climate change, जिनका नाम है नीरज कुमार सिंह बबलू, जो कि सुशांत सिंह राजपूत के चचेरे भाई हैं और वो मंत्री हैं। उन्होंने इस पार्क को कहाँ पे खोलने के लिए बोला है? तो ये खुलेगा आपको अररिया के अंदर। तो ऑप्शन बी करेक्ट है। और अररिया अररिया के अंदर एक जगह है हिंगला आरोही, वहीं पे ये पार्क खुलेगा और इंडिया लेवल पे ये एक अलग टाइप का पार्क पहली बार खुलेगा जो कि बिहार के अंदर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला हमारा प्रश्न है, What is the percent of urban unemployment in Bihar as per the data released by the Center for Monitoring of the Indian Economy on October 1, 2011? तो इसका जो राइट आंसर होगा 16.9%। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। <clears throat> अगला हमारा प्रश्न है, by when has the Bihar government set a target to convert all the old electricity meter in the state to new small meters. तो इनका जो ये टारगेट है कि पूरे बिहार के अंदर स्मार्ट मीटर लगाएंगे, तो ये स्मार्ट मीटर आपको 2025 तक लगाएंगे और जिसमें इसको टोटल पैसा कितना लगने वाला है, 11,100 करोड़ रुपया लगेगा इसको चेंज करने के लिए। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, according to a report released by the government of India, which is the first state in the country to set up a child friendly court room? Option Gujarat, Jharkhand, Bihar, Uttar Pradesh. इसका राइट आंसर होगा बिहार। पूरे इंडिया लेवल पे ये एक यूनिक स्टेट होगा जो ऐसा काम करने वाला चाइल्ड के लिए कोर्ट रूम बनाएगा। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, Rachit Raj who become the country's first transman soldier soldier recently has been appointed in which district of Bihar? Option है हमारे पास पटना, रोहतास, कैमूर, कैमूर, फिर आपको आता है भागलपुर। इसका राइट आंसर होगा ये कैमूर जिला के अंदर इनको बनाया गया है। पहले ट्रांसजेंडर मैन है जिनको ये एक क्या बिहार पुलिस के जवान थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, which district of Bihar has been asked by the prime minister Narendra Modi to adopt Sukhet model in every village of the country? Option है हमारे पास दरभंगा, औरंगाबाद, जहानाबाद, मधुबनी। तो इसका जो राइट आंसर होगा सुखेत मॉडल मधुबनी का है। और ये प्रधानमंत्री ने अपने मन की बात में कहा कि इंडिया के अंदर हर ज़िले में एक ऐसा चीज़ लॉन्च होना चाहिए। इस मॉडल में क्या होता है कि विलेजर को फ्री में डोमेस्टिक गैस मुहैया कराया जाता है, साथ में उनको खेती के लिए खाद का भी जुगाड़ कर दिया जाता है इसी सुखेत मॉडल के आधार पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलेंगे। In view of the Amrit Mahotsav, it has been divided to plant Panchvati saplings on the banks of the Ganga in the state of Bihar. Which plant is not included in this? Option है हमारे पास पीपल को इंक्लूड किया गया, नीम को इंक्लूड किया गया, मैंगो भी सही है, कूलर भी सही है और इसके साथ एक और है जिसको बोलते हैं पाकर। ये सारे के सारे गंगा नदी के किनारे इनको रोपा जाएगा। तो ये किन किन के द्वारा ये कहा गया था? तो फिर से minister of environment, forest and climate change जो कि नीरज कुमार सिंह बबलू जी हैं, उनके द्वारा ये कहा गया था। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन हमारा, अगला प्रश्न है हमारा, which player from Bihar was adjudged player of the tournament in Asian rugby seven side championship? ये चैंपियनशिप कहाँ पे खेला गया था? तो ये आपको ताशकंद के अंदर, ताशकंद के अंदर जो कि उज्बेकिस्तान का कैपिटल है और इसका करेंसी का क्या नाम है, सोम। तो ये कौन सी थी? आरती कुमारी जी को यहाँ पे प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट मिला। और ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? तो ये आरती कुमारी नवादा डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करती हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, the stubble management model of which district of Bihar has been awarded the eco agricultural award 2021? Option है हमारे पास सुपौल, Kishanganj, Sehore, Darbhanga, none of the above, more than one. इसका जो राइट आंसर होगा, इसको ये इको एग्रीकल्चर अवार्ड मिला था आपको किस डिस्ट्रिक्ट को? रोहतास डिस्ट्रिक्ट को मिला था और ये बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के द्वारा ये अवार्ड लॉन्च किया गया था। तो इसके सारे ऑप्शन गलत हैं, तो इसका राइट आंसर होगा none of the above. Next question को हम देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, in the ranking released by Niti Aayog, the health department of which district of Bihar has been ranked seventh in the whole country? Option है हमारे पास शेखपुरा, गोपालगंज, गया, जहानाबाद। नीति आयोग के द्वारा एक health depart health ranking launch किया गया था जिसमें बिहार का एक डिस्ट्रिक्ट है जिसको सातवां रैंक मिला था और वो डिस्ट्रिक्ट है आपको शेखपुरा। पहले नंबर पे कौन सा है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो पहले नंबर पे एक चंदेल डिस्ट्रिक्ट है जो कि मणिपुर स्टेट का पार्ट है। नेक्स्ट सेकेंड पोजीशन आपको साहिबगंज, साहिबगंज जो कि झारखंड का एक ज़िला है, भागलपुर के नज़दीक में है। फिर आपको थर्ड नंबर पे फिरोजपुर डिस्ट्रिक्ट जो कि पंजाब का एक डिस्ट्रिक्ट है, तो इसको मिला था। बिहार में ही सातवें नंबर पे शेखपुरा रहा था। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। In how many engineering institute of Bihar it has been announced to open women's technology park? तो इसका ऑप्शन है चार, पाँच, आठ, तीन। टोटल पाँच वुमेन टेक्नोलॉजी पार्क बनाए जाएंगे। एक आपको एनआईटी पटना के अंदर, फिर आईआईटी पटना के अंदर, फिर आपको पटना पॉलिटेक्निक गर्ल्स कॉलेज के अंदर, फिर आपको दो और अदर अदर जगह पे बनाए जाएंगे। टोटल पाँच ये वुमेन टेक्नोलॉजी पार्क बनाए जाएंगे। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला क्वेश्चन है, where has the first detention centre opened for foreigner foreign infiltrators who have entered the state of Bihar illegally? Option है हमारे पास गया, हाजीपुर, सारण, समस्तीपुर। राइट आंसर हाजीपुर होगा। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। In which district of Bihar in October 2021 production started from the factory to make petrol and diesel from plastic waste? तो इसका जो राइट आंसर होगा मुजफ्फरपुर के अंदर ये शुरू किया जाएगा, प्लास्टिक वेस्ट से पेट्रोल बनाया जाएगा। अगले क्वेश्चन को हम देखेंगे। अगला हमारा प्रश्न है, विच लिटरेचर ऑफ बिहार, यहाँ पोइट होना चाहिए था, Bihar has been honoured with Sahitya Martand award in October 2021। Sahitya Martand award ये अश्विनी चौबे जी के द्वारा दिया गया था महेंद्र मधुकर को। महेंद्र मधुकर को इसी ईयर एक और अवार्ड मिला था और वो स्टेट गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश के द्वारा महात्मा गांधी अवार्ड दिया गया था। तो ये करेक्ट हो गया। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला हमारा प्रश्न है, recently the Bihar government has decided to give what percent of subsidy to farmers in the state for buying seeds? Option है हमारे पास पचास प्रतिशत, फिर आता अस्सी प्रतिशत, फिर पचहत्तर प्रतिशत, साठ प्रतिशत। तो इसका जो राइट आंसर होगा अस्सी परसेंट दिया जाएगा बिहार गवर्नमेंट के द्वारा फार्मर्स को किसी चीज़ मशीनरी को बाय करने के लिए, सीड्स को बाय करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला प्रश्न है which of the following statement is are correct regarding the physical structure of the state of Bihar. तो बिहार का फिजिकल स्ट्रक्चर से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो बिहार ईस्टर्न इंडिया का एक मेजर स्टेट है, करेक्ट है। इसका जो टोटल एरिया है लगभग कितना है, चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ हेक्टेयर है। फिर आता है इट एक्सटेंड, ये नॉर्थ लैटिट्यूड इसका पूछ रहा है जो 24 डिग्री 20 मिनट 10 सेकेंड से लेकर 29 डिग्री, 29 डिग्री नहीं होता, ये आपको 27 डिग्री 31 मिनट 15 सेकेंड होता है, ये लैटिट्यूड है, तो ये गलत हो गया। और इसका सर्कुलर शेप नहीं होता, इसका रेक्टेंगुलर शेप है बिहार का, ठीक है। तो इसका नन मोर देन वन जो है वो क्या हो जाएगा, गलत है, तो इसका ऑप्शन ई सही हो जाएगा। अब बिहार का ईस्ट टू वेस्ट जो ईस्ट टू वेस्ट जो इसका लेंथ है लगभग चार सौ तिरासी किलोमीटर है। वहीं पे आपको नॉर्थ से साउथ जिसका लेंथ है 345 किलोमीटर है। तो ये हो गया। अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा 133 नंबर प्रश्न है जिसमें पूछा गया है which of the following state is the smallest state in terms of area. Option है हमारे पास Telangana, West Bengal, Bihar, Orissa, none of the above और मोर देन वन। एरिया के टर्म में मतलब ऑल इंडिया लेवल पे बिहार का तो थर्टींथ पोजीशन है और यहाँ पे वेस्ट बंगाल बिहार से भी छोटा स्टेट है जिसका इंडिया के लेवल पर एरिया अगर पूछा जाए तो ये लगभग 2.70% इंडिया का पार्ट है। वहीं पे बिहार का जो पार्ट है 2.86% पार्ट है। यह इंडिया के अंदर टोटल 28 स्टेट्स हैं और 8 यूनियन टेरिटरी हैं, जिसमें आपको सबसे बड़ा बाय एरिया राजस्थान है और सबसे छोटा जो स्टेट है वो सिक्किम है। ठीक है, ये क्लियर हो गया। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला हमारा प्रश्न है Sheohar district of Bihar shares its border with how many other districts. Option है हमारे पास दो डिस्ट्रिक्ट, चार डिस्ट्रिक्ट, तीन डिस्ट्रिक्ट, पाँच डिस्ट्रिक्ट। तो इसका जो राइट आंसर होगा दो डिस्ट्रिक्ट के साथ बॉर्डर बनाता है और बिहार का सबसे स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट है एरिया के नज़र से अगर देखा जाए तो, और ये बॉर्डर बनाता है आपको ईस्ट चंपारण के साथ जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, मोतिहारी में। और एक दूसरा जो डिस्ट्रिक्ट है जिसके साथ ये बॉर्डर बनाता है उसका नाम है सीतामढ़ी। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला हमारा प्रश्न है according to the forest status report 2019 what percent of the total geographical area has forest cover. Option है हमारे पास 6.67%, 7.15%, 7.76%, 6.34%। तो इसका जो राइट आंसर होगा टोटल फॉरेस्ट कवर एरिया 7.76% है, ऑप्शन सी करेक्ट है। बिहार के अंदर जो सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट किस डिस्ट्रिक्ट में है, तो ऑप्शन वन पे आपको आता है भभुआ, जिसको क्या कहते हैं, कैमूर डिस्ट्रिक्ट के नाम से जाना जाता है, और इसके अंदर लगभग दस सौ छप्पन स्क्वायर किलोमीटर फॉरेस्ट है। वहीं पे सेकेंड नंबर पे आपको वेस्ट चंपारण आता है जिसके अंदर लगभग 904 स्क्वायर किलोमीटर फॉरेस्ट है। वहीं पे थर्ड नंबर पे आपको रोहतास आता है, जिसके अंदर आपको लगभग छः सौ बहत्तर स्क्वायर किलोमीटर फॉरेस्ट हैं। तो ये क्वेश्चन क्लियर हो गया। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला प्रश्न हमारा आता है, in which district of Bihar forest percent is zero, सब मतलब फॉरेस्ट है ही नहीं। तो ये ऑप्शन है हमारे पास गया, जहानाबाद, शेखपुरा, अरवल। तो इसका जो राइट आंसर होगा, जहानाबाद के अंदर फॉरेस्ट का परसेंटेज एकदम नेग्लिजिबल, दैट इज़ जीरो है स्क्वायर पर किलोमीटर। वहीं पे शेखपुरा के पास जो फॉरेस्ट है आपको एक स्क्वायर पर किलोमीटर है। फिर अरवल आता है, वहाँ पे चार, चार स्क्वायर पर किलोमीटर है। और फिर गोपालगंज के पास लगभग चार point nine one square per kilometre forest का एरिया है। वहीं पे 2017 की तुलना में जो 2009 का जो फॉरेस्ट रिपोर्ट आया था उसमें जो इंक्रीज हुआ था सबसे ज़्यादा बांका के अंदर, जिसके अंदर बीस दशमलव तिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर फॉरेस्ट का एरिया का इंक्रीज हुआ था। ठीक है, तो ये क्वेश्चन क्लियर हो गया। अगले क्वेश्चन को हम देखते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, Bihar is divided into how many parts from the point of view of agri agro climatic conditions. Option है हमारे पास चार, दो, छः, सात। तो बिहार को चार पार्ट में डिवाइड किया गया, एक नॉर्थ वेस्टर्न प्लेन, फिर एक ईस्टर्न प्लेन, फिर एक साउथ वेस्टर्न प्लेन, एक साउदर्न प्लेट्यू। तो ये चार भागों में बांटा गया था, किस बेसिस पे? एग्रो क्लाइमेटिक कंडीशन के आधार पे। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, which is the major pyritic pyrite producing district of Bihar. Option है हमारे पास औरंगाबाद, वेस्ट चंपारण, ईस्ट चंपारण, रोहतास। इसका जो राइट आंसर होगा रोहतास। रोहतास के अंदर लगभग 95% पायराइट प्रोडक्शन होता है, जो कि इंडिया लेवल पे सबसे ज़्यादा पायराइट का प्रोडक्शन बिहार के अंदर ही होता है। अगले प्रश्न पे हम चलेंगे। अगला हमारा प्रश्न है, Which is the hottest water tank among the various water bodies located in Munger district? पहला ऑप्शन है सीता कुंड, ये भी मुंगेर के अंदर प्रेजेंट है बट ये हॉटेस्ट नहीं है। रामेश्वर कुंड, ये भी मुंगेर के अंदर है बट ये हॉटेस्ट नहीं है। तो राइट आंसर लक्ष्मण कुंड, ये हॉटेस्ट है और लगभग बासठ डिग्री सेल्सियस इसका तापमान है। टीसी कुंड भी मुंगेर के अंदर ही है। मुंगेर के अंदर ही विश्व का सबसे पहला योग यूनिवर्सिटी बना था। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला हमारा क्वेश्चन आता है, who said about the Son canal system that Son canal is like Suez canal? Option Herbert Wilson, Robert Park, Michael Jordan, James Alexander. तो ये हर्बर्ट विल्सन ही बोले थे। और ये बना कब था सोन कैनाल? लगभग आपको 1960 से पैंसठ के बीच में ये बना था और यही बनाए थे, और इसलिए उसका बोले कि ये स्वेज कैनाल की तरह का है। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा आता है 141 क्वेश्चन, और इसमें पूछ रहा है कि the correct group of district of Bihar touching border of Uttar Pradesh is. Option है हमारे पास वेस्ट चंपारण, सिवान, रोहतास, औरंगाबाद। तो ये औरंगाबाद बॉर्डर नहीं बनाता, सारे के सारे बनाते हैं, तो ये गलत हो गया। फिर आता है आपको गोपालगंज, सिवान, सारण, रोहतास, ये सारे के सारे बॉर्डर बनाते हैं, तो ऑप्शन बी सही है। तो एक चीज़ देख लेते हैं कि यूपी के साथ बिहार का कौन-कौन डिस्ट्रिक्ट बॉर्डर बनाता है, यहाँ पे सारे को देख लेते हैं। सबसे पहले आप नॉर्थ बिहार की तरफ चले जाओ तो वेस्ट चंपारण यूपी के साथ बॉर्डर बनाता है, फिर गोपालगंज बॉर्डर बनाता है कुशीनगर के पास, फिर आपको आता है सिवान आ जाइए, गोरखपुर के आसपास में, वो देवरिया के आसपास में बॉर्डर बनाता है। फिर सारण आ जाइए, फिर आ जाइए बक्सर, फिर भोजपुर, फिर कैमूर, सोन, सोनभद्र से, फिर आपको रोहतास, ये सारे के सारे बॉर्डर बनाते हैं उत्तर प्रदेश से। तो ये ऑप्शन क्लियर, बी ऑप्शन सही जवाब है। एक सौ बयालीसवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं। According to Koppen's climate classification the climate of Gaya district will be represented as. तो देखिए कोपियन क्लासिफिकेशन सिस्टम के आधार पे जो बिहार का क्लाइमेट है ना उसको क्या कहते हैं, सी डब्ल्यू जी। और बिहार के अंदर इसको दो पार्ट में बांटा गया, एक का नाम रखा गया सी डब्ल्यू ए और दूसरे का नाम C S A. C S A के अंदर आपको आता है पटना, फिर गया ले लीजिए, फिर मुंगेर ले लीजिए, फिर जहानाबाद ले लीजिए, मतलब साउथ बिहार का पार्ट आ गया सी एस ए के अंदर। फिर आपको आता है ये C W G, C W A, sorry C W A, इसका राइट आंसर यही होने वाला है। तो सी डब्ल्यू ए के अंदर किशनगंज आएगा, फिर आपको वेस्ट चंपारण आ जाएगा, जोगबनी आ जाएगा, फिर अररिया आ जाएगा। ये सारे के सारे सी डब्ल्यू ए के अंदर कोपियन क्लाइमेट क्लासिफिकेशन के अंदर होते हैं। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला प्रश्न है 143 नंबर क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया है in how many districts of Bihar global iodine deficiency prevention week was celebrated on October 2021। तो इस ये लगभग 14 जिलों में ये मनाया गया था। अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। अगला हमारा प्रश्न आएगा क्वेश्चन नंबर 144, जिसमें पूछा गया है कि where was the thirteenth Bihar state boxing championship. ये भागलपुर के अंदर एक स्कूल था जिसका नाम था स्वामी विवेकानंद स्कूल, और यहीं पे ये thirteenth Bihar boxing state championship हुआ था। तो फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो गया। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला क्वेश्चन है इंदिरापुरी बैरेज कब बिल्ट किया गया? Indrapuri barrage is built on which river of Bihar? Option है गंडक, सोन, गंगा, पुनपुन। इसका राइट आंसर होगा सोन के ऊपर ही इंदिरापुरी बैरेज बनाया गया था और ये कहाँ पे अवस्थित है? तो रोहतास के अंदर है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला क्वेश्चन आता है 146 नंबर क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया है what percentage of the total geographical area of Bihar is affected by flood. Option है हमारे पास 76%, 73.06%, 63.06% एंड 66%। तो इसका राइट आंसर होगा 73.06%। देखिए लगभग अड़सठ हज़ार आठ सौ स्क्वायर किलोमीटर के अंदर ना बिहार में बाढ़ से प्रभावित एरिया है ये अड़सठ हज़ार आठ सौ स्क्वायर किलोमीटर, जो कि लगभग बिहार का टोटल एरिया का 73.06 परसेंट है। अब बिहार का टोटल एरिया कितना है? तो बिहार का टोटल एरिया चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर है। तो ये क्लियर, ऑप्शन बी सही जवाब। अगले क्वेश्चन को देखेंगे, in which district of Bihar is Gautam Buddha wildlife sanctuary is located. ये हमने पॉइंट्स में भी डिस्कस किया था, इसका राइट आंसर गया हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा आता है Banjari of Bihar, Banjari of Bihar is famous for which industry. Banjari जो कि रोहतास के अंदर है, ये केसी सीमेंट के लिए फेमस है। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला question one forty ninth number question है, which of the following pair is not correctly matched. Limestone चूना पत्थर रोहतास के अंदर पाया जाता है। सिल्क और तसार सिल्क भागलपुर इसके लिए फेमस है, सिल्क इंडस्ट्री के लिए। प्लाईवुड औरंगाबाद गलत आंसर है। प्लाईवुड देखिए पूर्णिया के अंदर होता है, किशनगंज के अंदर, अररिया हो गया, हाजीपुर ले लीजिए, प्लाईवुड इंडस्ट्री है वहाँ पे, तो ये ऑप्शन गलत है, तो सी सही जवाब होगा। और नहीं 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 सी भी सही जवाब नहीं होगा। प्रेशस जेम स्टोन ये गया के अंदर नहीं, ये पटना के अंदर एक पटना सिटी है वहाँ पे बनता है, तो ये भी गलत है, तो ऑप्शन जो इसका सही हो जाएगा मोर देन वन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। आज का अंतिम प्रश्न है, अंतिम प्रश्न देखते हैं। In which district of Bihar is Kakolat falls located. अभी अभी हमने पॉइंट्स में डिस्कस किया था, जिसको नियाग्रा ऑफ बिहार के नाम से भी जाना जाता है, और ये नवादा डिस्ट्रिक्ट के अंदर प्रेजेंट है। लगभग सैंतालीस मीटर इसका हाइट है। नवादा डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर से ये सोलह किलोमीटर की दूरी पे अवस्थित है। तो यही था आज का टेस्ट सीरीज, और आशा करते हैं कि आपको बहुत मज़ा आया होगा। तो मज़ा आया तो सबसे पहले तो हमारे इस वीडियो को क्या कर लीजिए, लाइक कर लीजिए। फिर जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और बहुत मज़ा आया है तो इसको क्या कर लीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि मुझे भी कॉन्फिडेंस आए और मैं वीडियोज़ को रेगुलर इंटरवल पे डालता रहूँ। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए Pathak's Adda यूट्यूब चैनल के साथ। धन्यवाद।